Hello friends, welcome back to study with tiwari channel. कैसे हो आप सब? तो बच्चों, आज हम इसमें विशेषण की अवस्थाओं के बारे में पढ़ेंगे। तो विशेषण की अवस्थाएँ कितनी होती हैं बच्चों? तीन। कौन कौन सी? पहली होती है इसमें मूला अवस्था या सामान्य अवस्था होती है। दूसरी होती है उत्तम, मध्यम या तुलना अवस्था भी बोल सकते हैं उससे। उत्तम कह लो या आप मध्यम कह लो या तुलना कह लो। तीसरी होती है उत, ये दूसरे नंबर की है वो तो है बच्चों उत्तरा, उत्तम नहीं उत्तरा, मध्यम और तुलना। और तीसरी जो होती है वो होती है उत्तमा अवस्था, सबसे वरिष्ठ। तो बच्चों मूलावस्था क्या होती है, उसे कैसे पहचान सकते हो आप सेंटेंस में? जब एक ही व्यक्ति, वस्तु या स्थान की विशेषता प्रकट की जाती है तो वहाँ विशेषण की मूलावस्था होती है। तो जब एक ही व्यक्ति हो, एक ही वस्तु हो या स्थान हो, उसकी विशेषता प्रकट की जाती है तो वहाँ क्या होती है बच्चों? मूला अवस्था। जैसे मनीष सुंदर लड़की है, तो मनीषा की, मनीषा की क्या बताई जा रही है इसमें विशेषता? वो कैसी है? सुंदर। सिर्फ खुद से ही उसकी तुलना की जा रही है, ना किसी अन्य से, स्वयं से ही, मूल में ही। दूसरा है मनीष होशियार है, विजय अच्छा खेलता है, विजय अच्छा खेलता है। तो खुद से ही, ना तो किसी और से तुलना की जाएगी, ना बहुतों में से तुलना की जाएगी, सिर्फ मूलावस्था में होगा उसका प्रयोग। ये ध्यान रखना है आपको, चाहे वो व्यक्ति हो, चाहे वस्तु हो या स्थान हो, जिसकी विशेषता प्रकट की जाएगी जो मूल में होगी। आई होप आपको ये मूलावस्था समझ में आई होगी कि किस प्रकार से होगी, आप सेम वाक्य में इसे पहचान सकते भी हैं। तो अगली पढ़ते हैं हम उत्तरा, मध्यमा या मूल तुलना अवस्था। ये तीनों वर्ड एक ही अवस्था के लिए प्रयोग किए जाते हैं, तो हम उसको भी देखते हैं कि किस प्रकार हम इसको वाक्य में पहचान सकते हैं। और फिर पढ़ेंगे हम इसी क्लास में, इसी वीडियो में उत्तमा अवस्था, तीनों अवस्थाओं को कंप्लीट कर लेते हैं बच्चों, जिससे हमारा जो विशेषण टॉपिक है वो फुल डिटेल में क्लियर हो सके। मैंने आपको एक एक पॉइंट को बड़े अच्छे से ध्यान से समझाया है। यदि आपने पढ़ा होगा तो आपका एक भी क्वेश्चन इस पढ़े हुए में से बाहर नहीं जाएगा। छोटों बच्चों का तो नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के बच्चों का तो नॉर्मल सा क्वेश्चन आता है जिसको आप आसानी से कर सकोगे। यदि आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे, मेरे से पूछ सकते हो, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी या अगली वीडियो में भी एक्सप्लेन कर दूँगी। अब देखते हैं इसमें दूसरी अवस्था को।
तुलना मध्यमा या उत्तरा अवस्था। जब दो व्यक्तियों, वस्तुओं का स्थानों के बीच तुलना की जाती है तो वहाँ विशेषण की तुलना मध्यमा या उत्तरा अवस्था कहलाती है। तो बच्चों, आपको याद क्या रखना है कि जब दो व्यक्ति हो या दो स्थान हो चाहे दो वस्तु हो, तो इसमें कोड वर्ड दे रखा है से अधिक, से सुंदर, अपेक्षा, उससे, बस ये याद रखना है। तो दो व्यक्ति होंगे, उसमें होगी तुलना। तो तुम आप समझ सकते हो इस वर्ड से भी कि तुलना कितने व्यक्तियों में की जाती है, दो में, कोई चार में तो नहीं, वैसे नॉर्मली दो में। तो इसमें फॉर एग्जाम्पल के लिए है मनीष सीमा से सुंदर, मनीषा सीमा से सुंदर लड़की है, तो नॉर्मल है, दो व्यक्तियों में की जा रही है। मनीष रमेश से होशियार है, रमेश रमेश किससे होशियार है, मनीष से। विजय अजय से अच्छा क्रिकेटर है, तो नॉर्मल है, आपको समझ आ गया होगा। ये है इसमें लास्ट उत्तमा अवस्था। जब जब दो से अधिक व्यक्तियों, वस्तुओं या स्थानों के बीच तुलना की जाती है और किसी एक को श्रेष्ठतम बताया जाता है, विशेषण की उत्तमा अवस्था कहलाती है। तो व्यक्तियों, तो बच्चों इसमें क्या करना है आपको, उत्तरावस्था या मध्यमा तुलना अवस्था में तो क्या था, दो व्यक्तियों के बीच तुलना की जाती थी। इसमें जब दो से अधिक व्यक्ति हैं, दो से अधिक, उसमें सिर्फ दो होने चाहिए। जो दूसरे नंबर की अवस्था थी उसमें दो। इसमें क्या होगा बच्चों, दो से अधिक व्यक्तियों, वस्तुओं या स्थानों के बीच तुलना की जाएगी। जैसे मनीषा घर में सबसे सुंदर लड़की है, तो आपको सबसे, अपेक्षा, सबसे अधिक ऐसे वर्ड मिलेंगे। मनीषा घर में सबसे सुंदर लड़की है, तो दो से अधिक है ना, बहुत सब, जैसे आपने उसमें पढ़ा होगा संस्कृत में जो फेमस उदाहरण है, कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं। आपको पता होगा षष्ठी या सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है इसमें। तो कवियों में जितने भी कवि हैं उनमें कौन श्रेष्ठ हैं, कालिदास। मनीष कक्षा में सबसे होशियार है, किससे, सबसे, दो से अधिक व्यक्तियों, सबसे मतलब कक्षा में सबसे, तो वो कैसा होगा, श्रेष्ठ बच्चा ही होगा, कोई उत्तम होगा। विजय टीम में सबसे अच्छा क्रिकेटर है, तो सबसे अच्छा, तो सबसे अच्छा जिस वर्ड में मिले तो आपको करना है वहाँ पर उत्तमा अवस्था। और जब दो व्यक्तियों के बीच में तुलना की जा रही है तो वहाँ पे करनी है आपको उत्तरावस्था या मध्यमा या तुलनावस्था। और जब स्वयं से हो, नॉर्मली हो, मूल में ही हो, तो वहाँ पे करनी है आपको मूला अवस्था, सामान्य अवस्था। आया आपको समझ? बस ये है। जैसे गांव में कामधेनु श्रेष्ठ है, ऐसे आ, ऐसे भी आ सकता है।
तो आई होप आपको ये तीनों अवस्थाएँ अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अगली नेक्स्ट क्लास में हम वो कौन सा टॉपिक लें? क्रिया। क्रिया से संबंधित महत्वपूर्ण जो डिटेल है उसके बारे में पढ़ेंगे हम। आज ये विशेषण टॉपिक कंप्लीट हो गया इस क्लास में। अब नेक्स्ट क्लास में हम क्रिया से संबंधित जो टॉपिक है उसको अच्छे से क्लियर करेंगे। उसमें से भी एक दो क्वेश्चन आ ही जाते हैं। और बच्चों बीच बीच में क्लास को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दिया करें। यदि आप न्यू सब्सक्राइबर हो तो बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप अच्छे से वीडियो को देख सकें, समझ सकें। और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और कमेंट यदि आपको फीडबैक देना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना, जिससे हमें भी मोटिवेट मिले। और अन्य बच्चों को लाइक शेयर भी करना। और क्लास से जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।